के जी अफ का पूरा नाम कोलार गोल्ड फिल्ड्स है और फिल्म में इसके दूसरे अध्याई का नाम के जी अफ चैप्टर टू रखा गया है यस यानि रोकी भाई को जिन्होंने गिंदी में आवाज दी है उनका नाम सचीन गोले हैं आप उनकी एक जहलब यहां देख सकते हो KGF चैप्टर टू के डारिक्टर परसांत नील सर ने कोलार कोल्ड फिल्ड्स में सोने की खानों को दिखाने के लिए हाई टेक टेकनोलोजी के साथ साथ VFX यूज किये थे लीड कास्ट के अलावा इस फिल्म में 800 से ज्यादा जूनियर आर्टिस्ट को लिया गया जिए आप यहां देख रहे हो बाकि इतने आर्टिस्ट को बाहुवली और बाहुवली टू में भी हायर नहीं किया गया था इतना ही नहीं ज्यादतर फिल्मेकर्स अबजेक्ट मॉडली और कॉपी पेश से ही लोगों की भीड को मूवी में दिखाते है एरी एलेक्सा SXT जैसी हाई डेफिनेशन कैमरे को सिनेमेटोग्राफर बुवन गुंडा ने कंधे पर रखकर सारे एक्शन सीन सूट किये थे ताकि सौल्ट परफेक्टली लिया जा सके इतना ही नहीं इस एक कैमरी का वजन ही 40 किलो ग्राम है वैसे इस फिल्म में 150 से ज़्यादा कैमरे यूज हुए हैं जिने डिफरेंट डिफरेंट एंगल दिखाने के लिए इस्तमाल किया गया था मैं आपको बता दू कि बुवन गुंडा सर डेक्टर साब के पसंदीदा सिनेमेटोग्राफर है उन्होंने केजियक चेप्टर वन को बनाया था इसके अलावा प्रभास के साथ उनकी अगली फिल्म सालार में भी भुवन गुंडा ही सिनेमेटोग्राफर है फिल्म के कॉस्ट्यूम डिजाइनर नवीन सेटी है इनके अलावा योगी जी राज भी थे आप उन्हें और उनकी टीम को कलाकारों को कॉस्ट्यूम पहनाते पर देख रहे हो यहां उनके द्वारा अधिरा यानि संजदत को तयार किया जा रहा है मैं आपको बता दू कि उनके सूट का वजन यानि अधिरा के सूट का वजन ही 25 किलो ग्राम था जिसमें लेदर, कॉटन, चूट, इत्यादी यूच किये गए है उस कपड़े को बनाने में स्रीनीधी सेटी और यस का कॉस्चुम डिजाइन सान्या सरधारिया ने किया है उन्होंने लीटकाश को मौडन और रेट्रो लुक वखुवी और पूरे परफेक्शन के स्याद दिया था तब ही तो इस फिल्म के लुक से लेकर स्टाइल तक फेमस हो गए है वैसे तो फिल्मों में कार चेजिंग सिक्वेंस को वी एफेक्श स्टूडियो में ही सूट करके दिखाये जाता है बट इस फिल्म में और जिनिलीटी का पूरा ध्यान रखा गया था यहाँ पर आप जिस कार को देख रहे हो जिसमें की रौकी रीना को बचाने जाता है दरसल यह फोर्ड मुस्तांग 1969 है जो की काफी महंगी कार है मुखेता के जी अप चेप्टर टू फिल्म की सूटिंग कोलार गोल्ड फिल्ड के अलावा बैंगलूरो हैदराबाद और मैसूर में सूट क्या गया है जिसके बारे में आप आगे जानोगे वैसे तो मुवी में कोलार गोल्ड फिल्ड के कुछ ही डिश्टेंस पर रौकी का रॉयल प्लेस था बट असल में उनके घर को दिखाया जो गया है वह लोकेशन हैदराबाद के ताज फलक नुमा पैलेस का है बट फिल्म में हमें ये दोनों चीज़ एडिटिंग के जरिये एक साथ यानि अगल बगल में दिखाई गई थी मुवी का यह सीन उस समय का है जब रौकी को देखकर लगता है कि वह अब सब कुछ हार चुका है बट वह इनायत अली से डील करने दूबाई चला जाता है में इस वाले सिक्वेंस की सुटिंग हुई थी अब क्लाइमेक्स के इस सीन को देखिए आपको क्या लगता है कि क्लाइमिक्स बनाना कितना डिफिकल्ट होगा फिल्मेकर्स ने अपने टोटल बजट का फिप्टीन परसेंट हिस्सा क्लाइमेक्स के लिए ही बचा कर रखा था यानि सिर्फ क्लाइमेक्स पर ही बाड़ करोड रुबै खर्च कर दिए गए थे एंड लाश्ट वाला फाइटिंग सीन ने जहां पर अधीरा और रोकी को लड़ते फिर दिखाया गया है जो कि काफी दमदार फाइटिंग सिक्मेंस में से एक है तो इस जगह पर दोनों ने दमदार फाइटिंग तो करी है बट जानकर आपको अच्छा लगेगा कि इस एक डिप एजेंट स्रीनीदी जी जिन्होंने इस फिल्म में रीना का किरदार निभया है जो कि रोकी की वाइफ रती है यहां उन्हें आप बहाइंड द सीन में देख रहे हो वो अपने सौर्ट को खुद से देख भी रही है और यह क्लिप होली का है और और उनकी टीम यानि के यह फिल्म के लिए बड़ी बड़ी साथ फिल्मों का आउफर अब तक ठुकरा चुकी है ताकि वह रौकी के साथ स्क्रीन सेर्थ कर सके क्लैमिक्स का यह धासू सीन है जिसके सौर्ट्स और रील आजकल खुद वाइरल हो रहे हैं यह सीन फिल्म में आपको कुछ ऐसे दिखाया गया था यहाँ पर रौकी खतरनाक लुक में मिलिश्टर को मारने भूसता है तो फिल्म में दिखाये जाने वाला यह सीन एक रियल यानि कि इसे वी एफिक्स स्टूडियो में बनाया नहीं गया था बलकी यह लोकेशन मैसूर के इनफोसिस कैमपस का है जो कि करनाटक में इस्तित है इस जगह पर एक एक फोर्टी सेवन की धेर लगी गई है और यहाँ पर कुछ पुराने जमाने की जीप और एमबेसेडर क सारे भी दिख जाएगी आप लोगों को तो यह इसी सूटिंग लोकेशन का बीटी एस है यह इनफोसिस कैमपस मैसूर का बाहरी एरिया है इस जगह हैंडसम रोकी भाई का प्राइम मिनिस्टर रमिका सेन से पहली मीटिंग होती है जिसका बीटीस आप यहाँ देख रहे हो इस जगह पर रोकी रेट कलर के सूट में नजर आये थे जो कि इंदीनों काफी ट्रेंड कर रहा है इस तरह के कॉस्ट्यूम इस तरह का आउट्फिट आज का लड़के खुब पसंद कर रहे हैं यहाँ वह काफी हैंडसम लगे हैं तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ इनफोसीस कैमपस मैं सूर के अंदर का ही एरिया है पहले बाहर वाला एरिया जो आपको मैंने अभी दिखाया और यह उसके अंदर का है यह काफी प्राइम लोकेशन है आप इस जगह को देखकर भी खुद समझ सकते हो आप लोग यह लोकेशन देख रहे हो असल में यह केजी अप यानी कोलार गोल्ड फिल्स का लोकेशन है इसी जगह पर मूवी का 50% हिस्सा बना है यह करनाटक के कोलर में एसी एक असली जगह है यहाँ पर सच में सोने की बहुत सारे खताने थी कभी तो क केजी अप शेप्टर 1 और केजी अप शेप्टर 2 की पूरी स्टोरी कोलार गोल्ड फिल्स में बनी सोने की ख़दानोंपर आधारी थे यहाँ लोकेशन बैंगलोर से लवग- competed की दूरी परिष्थित यही है वैसे तो केजी अपकी इस्टोरी कालपनिक है लेकिन कहीं न कहीं इसे आप लोग रियल कोलार गोल्ड फिल्ड से रिलेट कर पाऊग। साल 1981 की प्राइम मिनिस्टर रमिका सेन यस को इंडिया का सबसे खतरनाक क्रिंगल बता कर उनके खिलाफ देथ वारेंट सिगनेचर करती है लेकिन उससे पहले यस गरूरा को मार कर कोलार गोल्ड फिल्ड के उपर अपना सामराज जी खड़ा कर लेता है और फिर कोलार गोल्ड फिल्ड से निकलने वाले सोने को अपनी मन मर्जी कीमत पर हुआ बेचता है रियालिटी से भी आप लोग को रूबरू करवाओं तो 1979, 1980 और 1981 में गोल्ड की रेट बहुत तेजी से बड़ी थी 1902 में कोलार नामक इस जगह पर गोल्ड माइनिंग सुरू हुए थी माइनिंग के लिए बड़े-बड़े एक्विपमेंट्स लगाई गए थे उसमें ब्रीटीस की हुकुमत थी जिसे की उन्होंने भारत में गोल्ड माइनिंग के लिए एक डैम बनवाया जिसे कावेरी ड पानी फावर हाउस जो की आस पास के देशों को बिजली प्रोवाइड करता था कावेरी डैम से इतनी ज्यादा इलेक्टिसीटी प्रोड्यूस होने लगे की आस पास के सहरों को भी इसका फायदा मिलने लगा था यही वह बड़ी वजह है जिससे की बैंगलूरू देश का स सबसे पहला बिजली संपन में सहर बन गया था जो भी फैक्ट भी है तो जैसा कि मैंने काया कि यह लोकेशन रियल है के जीएप चेटर 2 के डैरेक्टर परसांत निल सर चाहते तो यह पूरी फिल्म वी एफेक्स स्टूदियों में भी बना सकते थे लेकिन यहाँ जो सेट त करती दिन काम करते थे देखे गोल माइनिंग के लिए साइनाइट का यूज किया जाता था पहले यहां जो आप इस जगह पर इतने बड़े विसालगाय गड़े देख रहे हो यह फिल्मेकर्स द्वारा नहीं करा गया बलकि यह माइनिंग करने से ही इतना बड़ा गड़ा अब सोचो कितनी ज्यादा साइनाइट यहां यूज किये गए होंगे यहां तक इस जगह पर साइनाइट के पहार भी बन गए हैं और उसकी धूल से फिल्मेकर्स और कुरू मेंवर्स को काफी ज्यादा परिसानी का सामना करना परता था तो आप लोगों ने यहां जाना कि केजी अप चेप्टर टू को बनाने में कितना हार्ड वर्क लगा है केजी अप चेप्टर टू मुवी को बनाने में लगे हार्ड वर्क के बारे में आप लोगों ने तो जान ही लिया ज्यादा से ज्यादा आप लोग सेयर करो ताकि और कि फिल्म कि दिनी